TV, सच साहस सरोकार।
कोरबा में राख फेंकने को लेकर राजस्व मंत्री हुए सख्त। राजस्व मंत्री ने अधिकारियों को लगाई फटकार। दंतेवाड़ा में 100 कृषकों का दल महाराष्ट्र हुआ रवाना, जल संरक्षण का दिया प्रशिक्षण। जांजगीर चांपा में धान के अवैध भंडारण पर हुई कार्रवाई, 1100 कट्टा धान किया गया जब्त। सीतापुर में 40 हाथियों के दल ने मचाया उत्पात, ग्रामवासियों में फैली दहशत। अंबिकापुर में चिकित्सकों की दिखी बड़ी लापरवाही, घंटों तक डॉक्टर का इंतजार करते रहे मरीज। नमस्कार, मैं हूं ईशा भार्गव और आप देख रहे हैं प्राइम छत्तीसगढ़। तो शुरुआत करते हैं छत्तीसगढ़ की बड़ी खबरों के साथ। कोरबा में कुछ दिन पहले prime TV ने वन भूमि में राख फेंकने की खबर को प्रमुखता से चलाया था। इस खबर की गंभीरता को देखते हुए राजस्व मंत्री जयसिंह अग्रवाल ने मामले में संज्ञान लेते हुए सभी राजस्व अधिकारियों को बुलवाकर राख से होने वाले प्रदूषण को लेकर फटकार लगाई और जरूरी कार्रवाई करने के निर्देश भी दिए। बता दें कि कोरबा में पावर प्लांट का जाल बिछा हुआ है, इनसे निकलने वाली राख पूरे जिले में प्रदूषण की समस्या बनी हुई है।
भिलाई खुर्द स्कूल के ठीक सामने राखड़ का पहाड़ बनाया गया है, बिल्कुल अवैध है और जिन अधिकारियों ने परमिशन दिया है वो गलत है, वो दोषी है इसमें। और इसके लिए मैं कार्रवाई के लिए लिखूंगा, इसकी जांच की जाएगी। और मैंने एडिशनल कलेक्टर, एसडीएम, तहसीलदार, नगर निगम आयुक्त सभी को यहीं स्पॉट पे निर्देश दिया है कि इस राखड़ को जो एक्स्ट्रा है ऊपर जो उठाया रोड से, इसको तत्काल हटवाएं और इसको प्लेन करवाएं तुरंत। ये मैंने निर्देश दिए हैं। और कोरबा मेरे विधानसभा क्षेत्र के अंतर्गत कहीं भी राखड़ न पटाएं।
कोरबा में अधिवक्ता कमलेश साहू को गिरफ्तार किया गया है, तो वहीं कबाड़ चोरी के मामले में गिरफ्तार आरोपी को जमानत के लिए फर्जी जमानतदार और पट्टा पेश करा जमानत ली गई थी। बता दें कि आरोपी का साथी अधिवक्ता राजेश राठौर सहित फर्जी जमानतदार और पहचानकर्ता पूर्व में गिरफ्तार हो चुके हैं।
अंबिकापुर के मेडिकल कॉलेज SNCU ward में नवजात बच्चों की मौत का मामला शांत हुआ ही नहीं था, वहीं लखनपुर विकासखंड के कुन्नी प्राथमिक स्वास्थ्य केंद्र में भी बड़ी लापरवाही देखने को सामने आई है, जहां कई मरीज घंटों से डॉक्टर का इंतजार कर रहे हैं। दरअसल आज दर्जनों की संख्या में मरीज प्राथमिक स्वास्थ्य केंद्र कुन्नी इलाज कराने पहुंचे थे, जिसमें गर्भवती महिला सहित कई मासूम नवजात बच्चों के इलाज के लिए परिजन आए हुए थे, लेकिन ड्यूटी में पदस्थ डॉक्टर नदारद थे, तो वहीं नर्स के भरोसे प्राथमिक स्वास्थ्य केंद्र छोड़ दिया गया। वहां पर पहुंचे सभी मरीज परेशान होते रहे।
कुन्नी हॉस्पिटल में, सरकारी हॉस्पिटल में लड़की को मेरा तबीयत खराब है, सर्दी बुखार खांसी है लड़की को कल रात से, और हम यहाँ पहुँचे 10 बजे से। 10 बजे से इंतज़ार कर रहे हैं। ये पर्ची काटने कम से कम करीबन 2 घंटा हो गया, तो अभी तक इलाज नहीं हुआ है। लड़की अभी तक दूध नहीं पी रही है, कल रात से दूध नहीं पी रही है। लड़की का तबीयत ज़्यादा ख़राब है, तो अभी तक दवा ववा मैं मांगा 1-2 बार भी, लेकिन डॉक्टर आएगा तो मिलेगा दवा बोले।
तो डॉक्टर अभी तक आके देखे नहीं है क्या?
नहीं, अभी तक तो डॉक्टर आके नहीं देखे हैं।
अच्छा,
हाँ।
डॉक्टर है नहीं?
किसके लिए लापरवाही है?
आवे नहीं किए?
नहीं, अभी तक तो नहीं आए थे डॉक्टर, अभी पता नहीं आए होंगे तो।
बच्चे को तेज बुखार है, सीरियस है, तो कैसे करेंगे आप लोग?
हाँ, बुखार है सर, बच्ची सीरियस है, बच्ची दूध नहीं पी रही है।
डॉक्टर नहीं आए तो कैसे करेंगे?
तो अब क्या करेंगे, हम जा रहे हैं यहाँ से अब, नहीं तो दवाई ववाई अगर मिलेगा तो ले लेंगे।
तो लापरवाही दिख रही है।
कम से कम से।
खाली आए हूँ। कुन्नी हॉस्पिटल चेकअप करवाए बर आई हूँ।
कितना देर से?
हमन 9 साढ़े 9 बजे तक पहुँच जा रहे।
9:30 बजे से इंतजार कर रहे थे, तो अभी तक डॉक्टर साहब देखिन कि नहीं देखिन?
हाँ, अभी खाली खून चेक हुई से।
डॉक्टर साहब देखिन कि नहीं?
हाँ, खून चेक वो जगह बैठे रहन तो हुई से।
तो डॉक्टर है कि नहीं है?
एगो डॉक्टर बैठी से।
का डॉक्टर ने का नाम है ओकर?
नाम ला तो नहीं जाना था।
कहाँ पे बैठी नहीं?
लैब रूम में।
लैब रूम में बैठी नहीं और डॉक्टर थोड़ा है।
हाँ।
वो डॉक्टर थोड़ा ना लगे।
हाँ, तो फिर डॉक्टर नहीं है।
तो का लगता है, व्यवस्था ठीक ठाक चलत है कि गड़बड़ है?
नहीं तो हमन 2-3 घंटा हो गए ऐसे बैठे हैं।
कहाँ है?
कहाँ है?
अरगोती से आए हूँ,
कहाँ है हस?
कहाँ है?
इलाज करवाए हूँ बच्ची ला।
कौन सा अस्पताल?
ये कुन्नी अस्पताल।
कितना देर से आया?
तो आधा घंटा हो गए से।
अच्छा, तो फिर का हुई? नहीं देखने
तो इलाजे तो नहीं होते तो पर्ची काट के दी नहीं सर मन, तो डॉक्टर मन हले नहीं है, डॉक्टर नहीं है।
का पर नहीं डॉक्टर है का बोलते हैं?
तो डॉक्टर नहीं है कहते हैं, पर्ची काटे ना
कब आइएगा कहते?
तो पता तो नहीं है कहते हैं हम।
कितना बज गई से अभी?
है?
12 बज गए।
12 बजे तो डॉक्टर मन नहीं आई ने, कैसे करबे अभी तो?
तो अब नहीं आई थे, वापस ही होना पड़े।
लापरवाही दिखत है कि नहीं?
तो दिक्कत तो है लापरवाही।
अच्छा, यहाँ अभी तक आप यहाँ पे नहीं बैठे हैं, कारण क्या है?
नहीं, डॉक्टर सर आए हुए थे तो बीएमओ सर के ऑफिस में गए हैं किसी काम से। बीएम वो आने के बाद नाइट में तो वहीं रुके थे, फिर सुबह लगभग 9 बजे गए हैं।
कितने टाइम गए हुए हैं? सुबह लगभग 9 बजे गए हैं और पेशेंट अभी 3 घंटा से यहाँ इंतजार कर रहे हैं, तो फिर कैसे होगा?
इतने पेश
नहीं, काम जैसे वो हो जाएगा, वो आएंगे वहाँ से।
नहीं, इस बीच में गंभीर पेशेंट भी हैं, अगर कुछ होता है तो इसकी जवाबदारी बच्चे,
बच्चे को लेके आए हैं, कुछ हो जाएगा तो कौन जवाबदार होगा? डॉक्टर तो है नहीं,
तो क्या व्यवस्था है आपके यहाँ?
या कुछ व्यवस्था है कि उनको कहीं और भेज दें, ऐसा कुछ है व्यवस्था?
सर जैसे ज़्यादा इमरजेंसी रहता है तो यहाँ से सीएचसी ही भेजा जाता है।
कितने डॉक्टर पदस्थ है, कौन कौन पदस्थ है यहाँ?
हाँ, अभी तो प्रभार में है डॉक्टर अनुराग सिंह यादव।
हाँ, कहाँ है वो, नहीं दिख रहे हैं।
और अभी।
2-3 घंटे इंतजार किए लेकिन डॉक्टर नहीं था, क्या कहेंगे आप?
हम्म। नहीं, मैं तो यहीं पर रहता हूँ। पीछे में आप देख सकते हैं मेरा क्वार्टर है। यहीं मतलब जब से मेरी पदस्थापना यहाँ हुई है मैं मुख्यालय में ही आवास बना के रह रहा हूँ। और आज एक टीम आई थी BMW के लिए, बायोमेडिकल वेस्ट मैनेजमेंट जो होता है। पहले उसकी प्रक्रिया थोड़ी अलग थी कि हॉस्पिटल में ही एक डीप पिट और एक शार्प पिट बना के उसका मैनेजमेंट किया जाता था, लेकिन अब वो प्रक्रिया बदल गई है। अब हमको जो भी अपने यहाँ से जो बायोमेडिकल वेस्ट जनरेट हो रहा है उसको हमको उस एजेंसी को देना है।
सरगुजा के सीतापुर क्षेत्र के धर्मपुर ग्राम पंचायत में 40 हाथियों का दल ग्राम पंचायत धर्मपुर के नजदीक आ पहुंचा, जिसे देखकर सभी ग्रामवासी दहशत में आ गए। जैसे ही इस बात की जानकारी सीतापुर परिक्षेत्र के वन विभाग को लगी तो वन विभाग ने मौके पर पहुंचकर ग्रामीणों को हाथियों से दूर रहने के निर्देश दिए। तो वहीं हाथियों के दल ने किसानों की फसलों को काफी ज्यादा नुकसान पहुंचाया है, साथ ही सब्जी बाड़ी में लगे लाखों रुपए के नेट को भी तोड़ दिया है। जांजगीर चांपा में धान के अवैध भंडारण पर कार्रवाई की गई है। मौके से धान के साथ पीडीएस का चावल भी जब्त किया गया। तो वहीं समर्थन मूल्य पर व्यवस्थित ढंग से धान खरीदी करने और अवैध धान पर कार्रवाई करने के लिए कलेक्टर ने अधिकारियों को निर्देशित किया है। इसी कड़ी में तहसील जांजगीर अंतर्गत ग्राम जरवे में मणिशंकर यादव के मकान से 1100 कट्टा धान जब्त किया गया। साथ ही उसके कब्जे से पीडीएस 180 कट्टा चावल भी जब्त किया गया है।
टीम के द्वारा निरीक्षण किया जा रहा था। उसी समय ग्राम जरवे में मणिशंकर यादव पिता बालकराम के मकान पर दबिश दी गई। हम वहाँ पर उपस्थित हुए और हमारे द्वारा भारी मात्रा में धान एवं चावल का भंडारण पाया गया।
कितने मात्रा में धान चावल मिले मैडम और किस तरह से कार्रवाई की गई?
चावल जो था 180 कट्टी चावल पाया गया, 1100 कट्टी धान पाया गया मौके पर। बारदाने 1500 जूट बारदाने पाए गए हैं, 200 प्लास्टिक की बोरी पाई गई है। मौके पर उन्हें समय दिया गया कि आपके पास उक्त भंडारण के संबंध में अगर कोई दस्तावेज हो तो प्रस्तुत किया जाए, परंतु उनके द्वारा अंतिम समय तक कोई भी दस्तावेज प्रस्तुत नहीं किया गया।
दंतेवाड़ा के कृषकों और जल ग्रहण समिति के 100 सदस्यीय दलों को कृषि सभापति और उप संचालक कृषि विभाग ने हरी झंडी दिखाकर रवाना किया। उप संचालक कृषि सुरेश कुमार पंसारी ने बताया कि जल ग्रहण विकास योजना के तहत दंतेवाड़ा जिले से 100 कृषकों का चयन कर महाराष्ट्र के रेल गांव में बस के माध्यम से रवाना किया गया है, जहां कृषकों को जल संवर्धन संरक्षण सहित आजीविका गतिविधियों का भ्रमण सह प्रशिक्षण प्रदान किया जाएगा। कोरबा में ट्रांसपोर्ट नगर की जमीन के लिए मंत्री और अधिकारी में ठन गई है। बता दें कि शहर के मध्य बसे ट्रांसपोर्ट नगर के चलते आवागमन प्रभावित हो रहा है। जैसे जैसे समय बीत रहा है यातायात बाधित हो रहा है। अस्त व्यस्त खड़ी गाड़ियां व्यस्त मार्ग के आगमन को बाधित कर रही है, जिसकी वजह से छत्तीसगढ़ शासन ने ट्रांसपोर्ट नगर को शहर से बाहर बसाने का निर्णय लिया है। इसके लिए ग्राम बरबसपुर का चयन किया गया तो वहीं नगर निगम को भूमि भी दे दी गई है, मगर 3 वर्ष बीतने के बाद भी कोई काम प्रारंभ नहीं हुआ है।
हुआ उसके पहले विधिवत बैठक हुई थी। उस बैठक में तत्कालीन सांसद, मैं स्वयं विधायक के रूप में, महापौर, आपके कलेक्टर, टाउन कंट्री प्लानिंग के बागड़े जी, सभी लोग उपस्थित थे। उसमें और भी जनप्रतिनिधि लोग उपस्थित थे। और उस समय ये निर्णय हुआ था कि ट्रांसपोर्ट नगर बरबसपुर में बनेगा और बरबसपुर में ऑलरेडी 72 एकड़ जमीन नगर निगम को आवंटित थी। उसका पैसा नगर निगम ने पहले ही जमा किया था, जो कचरा को रखने के लिए वो जगह बनाई गई थी। लेकिन कचरा को नष्ट करने का अभी जो अभियान चला है उसमें 42 एकड़ जमीन जो रोड के इस पार जो थी वो खाली पड़ी।
बीजापुर में बन रहे ब्रिज और देपला में बन रहे पुलिया के निर्माण कार्य को बंद कराने के लिए नक्सलियों ने पर्चा लिखकर फेंका, जिसमें निर्माण कार्य बंद नहीं करने पर ठेकेदार अंकित गुप्ता और अमजद खान को जान से मारने की धमकी दी गई। पूरा मामला भद्रकाली थाना क्षेत्र का है। छत्तीसगढ़ की खबरों में बस इतना ही। देश और दुनिया की तमाम खबरों के लिए देखते रहिए prime TV. नमस्कार।
आप देख रहे